What is up, what is up guys, welcome to the channel. तो मार्केट ने जो है यहाँ पे एक बड़ा पंप हमें दिया है कल ड्यूरिंग फेड का मीटिंग एज वेल एज जो उनका मीटिंग का अनाउंसमेंट था उसके बाद भी। तो अब इसमें ये एक्सपेक्टेड रिजल्ट था। तो ये मैंने बाय द वे अगर आपको नहीं पता मैं एक्सपेक्टेड रिजल्ट की क्या बात कर रहा हूँ एंड इसका क्या मतलब है, तो 50 बीपीएस या रादर 50 बिप्स के यहाँ पे बोला जा रहा था कि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाएंगे। एंड मैंने कल के वीडियो में बोला था कि यार 50 का जो एक्सपेक्टेशन है कि 0.5% का जो एक्सपेक्टेशन है रादर, उसमें उसका जो इफेक्ट है मार्केट में वो ऐसा लग रहा है कि ऑलरेडी प्राइस में बिल्ट इन है, मतलब प्राइस ऑलरेडी काफ़ी गिर गया है उसके एंटिसिपेशन में। तो अगर 50 का 50 ही आता है तो हमें शायद मार्केट ठीक ठाक करता दिख सकता है। With that being said volume फिर भी नहीं होगा मार्केट में, और अगर उससे ज़्यादा आता है तो हमें यहाँ पे डंप देखने को मिल सकता है। तो वो वीडियो आप चेकआउट कर लो, आपको समझ में आ जाएगा। कल वाला वीडियो है वो ज़रूर देख लेना, उसमें बहुत सारा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है। 2022 और 23 में क्या करने वाले हैं, एज वेल एज ये जो रेट इंक्रीज हो रहे हैं कितने होने हैं, क्या होने हैं, क्योंकि और भी अभी काफ़ी मीटिंग्स बाकी हैं जिसमें रेट बढ़ने हैं और इन्फ्लेशन के नंबर्स यहाँ पे आने हैं। तो हमें जो है यहाँ पे बिटकॉइन की तरफ से तो पंप देखने को मिला। बिटकॉइन जो है कल चालीस हज़ार यहाँ पे टच किया है अगर वैसे देखें तो, पर यहाँ पे अभी भी हमें अगर वैसे देखो आप तो बिटकॉइन में जो है वॉल्यूम देखने को नहीं मिला है। नाउ अगर मैं आप लोगों को बहुत ही क्विकली फोर आवर के चार्ट में दिखाऊं तो हम लोगों को एक सपोर्ट तो ज़रूर मिल गया, जो आपको पता है थर्टी सेवन एंड हाफ के आसपास का सपोर्ट है, वो सपोर्ट मिल गया। हम लोगों ने जो हमारा ट्वेंटी फोर आवर चार्ट में जो ट्वेंटी एम ए है उसको क्रॉस किया। ऊपर का एक जो माइनर रेजिस्टेंस लेवल था thirty eight thousand nine hundred thirty nine thousand की रेंज में, उसको क्रॉस किया और हम लोग जो है चालीस हज़ार के रेजिस्टेंस से यहाँ से अभी रिजेक्ट होके नीचे आ रहे हैं, which is how it is suppose to be वैसे भी। और चालीस हज़ार के भी ऊपर अगर बात करें तो फोर्टी थाउजेंड या रैदर फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास हमारा फोर आवर चार्ट में बेसिकली दो सौ एम ए भी बाकी है। तो यहाँ पे हमें अभी क्या देखना है, यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप नीचे अगर यहाँ वॉल्यूम वाला चार्ट देखो तो हमें वॉल्यूम थोड़ा सा यहाँ दिख रहा है एंड ये वॉल्यूम नहीं है, this looks more like liquidations. तो अगर आप बड़े पंप्स देखो तो बहुत अलग लेवल का वॉल्यूम दिखता है, this is not even close. तो ये मोर और लेस लिक्विडेशन बेस्ड वॉल्यूम है। थोड़ा सा ऑफकोर्स यहाँ पे इनफ्लो आया है फंड्स का, जिसकी वजह से शॉर्ट लिक्विडेशंस यहाँ पे हुए हैं। और अगर हम डेली चार्ट में भी देखें तो डेली चार्ट में we did not really get much volume. तो ये और आज का भी अगर आप देखो तो कहीं पे भी नहीं है हम यहाँ पे, राइट? बिकॉज अगर हम कहीं पे नहीं हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा चांस जब वॉल्यूम कम होता है होता है कि बिटकॉइन यहाँ पे नीचे आएगा। करंट अगर मैं सिर्फ आपको डेली चार्ट में दिखाऊं तो हम ट्वेंटी एम ए के सपोर्ट पे बैठे हैं और आज की कैंडल अभी चालू है और ये डेली का चार्ट है। अगर इसमें ऊपर की तरफ भी अपसाइड भी आप देखो तो वो भी डेली में हमारे पास फोर्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल पे हमारा टू हंड्रेड एम ए भी बाकी है, जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनाने वाला है। Current price levels again thirty seven and half, thirty nine thousand at least मैं देख रहा हूँ।
Thirty seven and half I think is crucial, क्योंकि यहाँ पे हमें अभी भी सपोर्ट मिल गया है दो तीन बार, मतलब कि, कितनी बार हो गया आप नोटिस कर लो अभी तो। और यूजुअली ऐसा होता है कम वॉल्यूम के साथ अगर ये ज़्यादा टारगेट किया जाता है थर्टी सेवन एंड हाफ का जो लेवल है, तो हमें यहाँ पे बिटकॉइन इसके नीचे जाता दिख सकता है। जो मैंने कल वाले वीडियो में मेंशन किया है कि देयर इज़ अ चांस कि हमको बिटकॉइन जो है वो थर्टी फोर थाउजेंड की रेंज में यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली, मैं एक लाइन खींच देता हूँ, यहाँ पे जाता दिख सकता है हम लोगों को अप्रॉक्सीमेटली इस रेंज में। हाँ, लाइन का मतलब एग्जैक्ट प्राइस पॉइंट नहीं होता, ये हमेशा रेंज पे काम करता है क्रिप्टो या कोई भी ट्रेडिंग रादर। तो ये चीज़ों, ये लेवल्स का ध्यान देना है। अब ये लेवल्स का ध्यान देते देते और की और चीज़ें क्या है, तो नंबर वन बिटकॉइन की अगर ऑप्शंस एक्सपायरी की बात करें गाइस, ये फ्राइडे को 735 मिलियन डॉलर के ऑप्शंस जो हैं एक्सपायर होने हैं, जिसमें अभी के लिए तो ऐसा लग रहा है कि बेयर्स जो हैं वो यहाँ पे जीत सकते हैं। नाउ ये बिटकॉइन का जो प्राइस एक्शन अभी तक ये साल में हुआ है, जो कि इस साल में 16% नेगेटिव चल रहा है ईयर टू डेट, वो यहाँ पे मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से हुआ है, जिसमें वॉर है, पैंडेमिक है, बहुत सारी चीज़ें और आ जाती हैं। और यहाँ पे जो यूएस का जो फेड है वो यहाँ पे अपने इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को जो टाइट कर रहा है, इन्फ्लेशन को अब कंट्रोल करने के लिए, जो उन्होंने खुद ही क्रिएट की है इन्फ्लेशन बाय द वे, उसी को कंट्रोल करने के लिए तो वहाँ पे सब लोगों की जो है बाट लग रही है। ना अगर हम बुल्स की बात करें ऑप्शंस की साइड से, तो बुल्स का एक्सपेक्टेशन नहीं था कि प्राइस जो है चालीस हज़ार के नीचे जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिक ऑप्शंस की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसके ऊपर के ऑप्शन हमारे पास ज़्यादा अवेलेबल थे from a bull side. Now 1.22 का कॉल टू पुट रेशियो है, इसका मतलब क्या है अभी के लिए? बेसिकली अगर हम स्पेसिफिक प्राइस एक्शन इन्होंने जैसे यहाँ पे डिवाइड किया है कि कौन से स्पेसिफिक प्राइस के बाद हमारे प्राइस की रेंज में हमारे पास क्या कॉल्स हैं क्या पुट्स हैं, उसके बेस पे बेसिकली फंडा सिर्फ ऐसा सा है कि कुछ 100 मिलियन के आसपास का जो गेन है वो बेयर्स को मिल सकता है इस फ्राइडे, क्योंकि जो अभी की अभी का बिटकॉइन का प्राइस देख लें तो हम थर्टी नाइन फाइव की रेंज में चल रहे हैं। Until and unless bulls I think शायद ज़्यादा ही बुलिश हो गए थे, एंड यहाँ पे बिना वॉल्यूम के तो ज़्यादा पंप ला पाना एंड सस्टेनेबल पंप ला पाना बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर अभी यहाँ पे पंप भी आता है तो भी हमारे पास फोर्टी थाउजेंड का रेजिस्टेंस लेवल है, या रैदर फोर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का जो रेंज है, यहाँ से नीचे आ सकते हैं, या इसको भी तोड़ के इसके रीटेस्ट से हम नीचे आ सकते हैं। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप अभी थोड़ा सा ज़्यादा फोमो में मत आओ। मैं आप लोगों ने नोटिस नहीं किया होगा, मैं बहुत रेयरली बहुत ज़्यादा बेरिश होता हूँ, मैं भी बहुत ज़्यादा बेरिश नहीं हूँ, पर मैं बेरिश हूँ क्योंकि यहाँ पे अभी वॉल्यूम ही नहीं है कुछ करने के लिए, पूरा मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन ख़राब है, तो रिस्क बहुत ज़्यादा है मार्केट में। इसलिए मैं वो वीडियो देखने को बार बार आप लोगों को बोल रहा हूँ, जहाँ पे आपको ऑल्ट कॉइन्स में प्रॉफिट मिल रहे हैं, साथ साथ बुक करते जाना is the safe bet. Market up चली गई तो कोई बात नहीं, आपने प्रॉफिट बुक किया होगा, पर जिस ज़्यादा चांस है कि मार्केट थोड़ी सी अब जाके यहाँ पे पहले हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है, तो वो डाउन साइड में आपका प्रॉफिट आपके पास बुक किया होगा तो आप बेटर प्राइसेस पे चीज़ें ले पाओगे और ज़्यादा ले पाओगे। तो वो चीज़ का प्लीज़ ध्यान रखना है। यहाँ पे बड़े बड़े पंप हमें दिख तो रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान रखना। नाउ मूविंग ऑन टू दो नोटेबल न्यूज़ आइटम्स जो आई थिंक बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी कवर करना, वो है गुची जो है वो 12 क्रिप्टो करेंसीज अलाउ कर रहा है अभी के लिए अपने कुछ सिलेक्टेड स्टोर्स में।
वो बारह क्रिप्टो करेंसीज में बिटकॉइन है, बिटकॉइन कैश है, इथीरियम है, रैप्ड बिटकॉइन है, लाइट कॉइन है, शिबा इनू है, डोज कॉइन है और यूएस डॉलर के पांच स्टेबल कॉइन्स भी यहाँ पे आते हैं। कस्टमर जो है क्रिप्टो से जब पे करेंगे वो न्यूयॉर्क में, लॉस एंजलिस में, मायाम, मायामी में, एटलांटा में, लास वेगस में उनको एक ईमेल जाएगा उस टाइम पे एक क्यूआर कोड के साथ, वो अपना जहाँ पे क्यूआर कोड वो स्कैन करके पैसा दे सकते हैं। नाउ गुची की बात करें, गुची ने ऑफकोर्स वेब थ्री में उन्होंने अपने दो एनएफटी कलेक्शन भी ऑलरेडी लॉन्च किए हैं, right, super Gucci, Gucci Grail. तो गुची हमें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा अडॉप्शन देता नजर आ रहा है। एंड हमें पता ही है जब यहाँ पे ऐसी ये सब चीज़ें होती हैं तो यहाँ पे बाकी के ब्रांड्स भी चीज़ें करने लगते हैं। नाउ मूविंग ऑन, अगर हम यहाँ पे बात करें आ, कि हबलॉट और लेजर का जो कोलैबोरेशन है, हबलॉट बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव जो है घड़ी का ब्रांड है, बट इसके अलावा बहुत सारे लग्जरी ब्रांड्स एंड चीज़ों के साथ लेजर वाले जो हैं काफ़ी सारी चीज़ें पार्टनर या रादर लेजर के साथ काफ़ी सारे अलग अलग प्रोजेक्ट्स, अलग अलग कंपनियां पार्टनर अप कर रही हैं। हम लोग भी लेजर से बाय द वे बात कर रहे हैं, आने वाले टाइम में आपके लिए और भी मैं वीडियोस लाने वाला हूं उस चीज़ को लेकर, तो वो चीज़ के लिए भी आप बने रहें। बट काफ़ी इंटरेस्टिंग है देखना कि बहुत सारे बड़े बड़े ब्रांड्स अभी यहाँ पे ओपन कर रहे हैं। नेक्स्ट गाइस, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अच्छी न्यूज़ है ये एक्चुअली हमारे लिए। बाइनेंस को हर जगह से गाली पड़ती आई है, बट फ्रांस में अभी ऐसा हो गया है कि फ्रांस की जो फाइनेंशियल अथॉरिटी है उन्होंने बाइनेंस को ऑफिशियली अप्रूव कर दिया है as a digital asset provider. तो वहाँ पे उनके लिए मेन क्या था कि देखो यार, बेसिकली हमारा जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है उसमें गुड रेपुटेशन होनी चाहिए, मैनेजर्स कॉम्पिटेंट होने चाहिए, ओनर्स बेनिफिशियल होने चाहिए, और उनका सारा का सारा जो कंप्लायंस है A M L laws, anti money laundering और फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म के अगेंस्ट चीज़ें काम करनी चाहिए। फिर बाइनेंस ने बताया कि वो अपना जो ऑपरेशन है फ्रांस में बहुत ज़्यादा अब यहाँ पे बढ़ाने वाले हैं आने वाले टाइम में, ताकि वो एक अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है आगे पुश कर पाएँ। ये एक्चुअली काफ़ी अच्छी न्यूज़ है क्योंकि बाइनेंस को बहुत सारी जगहों से जो है यहाँ पे सुनने में आया है कि यार आपके पास ऑफिस नहीं है, आपका कुछ लोकेशन खोलो वगैरह, जो यहाँ पे बाइनेंस की तरफ से आया है ऑफिशियल या कैसा है। बट यहाँ पे प्लान बाइनेंस वाले ऐसा कर रहे हैं कि बहुत ही सून वो एक ऑफिशियल लोकेशन, एक ऑफिशियल कंट्री में एक एक्चुअल हेडक्वार्टर जो है अपना अनाउंस करेंगे। तो let's see how things pan out. ये कुछ चीज़ें हैं बिटकॉइन का, जैसे कि मैंने आपको बताया लेवल्स में thirty seven and half level है, मैं अभी थर्टी नाइन थाउजेंड भी माइनर लेवल है, but it is an important one. Current जो प्राइस पॉइंट है, हमें करंट सिर्फ डेली कैंडल की बात नहीं है, फ्राइडे ऑप्शन एक्सपायरी है। वीकली क्लोज अगर चालीस के ऊपर मिलता है तो थोड़ा सा यहाँ पे पॉजिटिविटी आने का चांस है, तो थोड़ा सा वॉल्यूम आने का चांस है, बट उसमें भी चीज़ें बहुत ज़्यादा अभी मेरे हिसाब से तो मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस देख के यहाँ पे नेगेटिव की तरफ जा सकती हैं। नाउ नेगेटिव में जब बेयर मार्केट अगर आप पास्ट भी रियलाइज़ करो, अगर जूम आउट भी कर लो चार्ट में, तो आपको नजर आएगा कि ये पाँच छः सात परसेंट के पंप्स जो हैं से लेके दस परसेंट के immediate single candle two candle pumps जो हैं वो मिलते आए हैं। बेयर मार्केट्स में बहुत ही ज़्यादा कॉमन है ये चीज़। तो वो चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप किस तरह से उस पर काम कर रहे हैं। तो आप कोई भी यहाँ पे बेरिश फेज देख लो, यहाँ पे आपको सिंगल कैंडल्स दिख जाएंगी। अगर मैं पुराना भी आपको चार्ट दिखाऊं तो आपको सिंगल कैंडल्स दिख ही जाएंगी दस दस परसेंट की रेंज वाली। तो वो चीज़ का आपको ध्यान रखना है अभी। एंड मार्केट में जो है uh, थोड़ा सा रिस्क ऑफ होके आप चल सके तो बेटर है। रिस्क ऑफ रिस्क ऑन ये सारी चीज़ों का एक्सप्लेनेशन अगेन कल जो मैंने वीडियो डाला था उसमें आपको मिल जाएगा गाइस। तो दिस इज शिवम, होप ये वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला हो। एज ऑलवेज अगर आपको कुछ नया देखने को सीखने को मिला है तो लाइक बटन पे मुक्का जरूर मारें एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा इस चैनल पे। मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए चाओ।